हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindsofttechno में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BANS184 के कोर्स के बारे में, Public Health And Epidemiology। इसके पेपर टाइप की बात करेंगे, Paper Pattern की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करेंगे, टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे, असाइनमेंट और प्रीवियस ईयर भी डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो आपके लिए कंप्लीट रहने वाली है इस कोर्स के रिगार्डिंग। अगर आपके पास में BANS184 course है तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, आज की इस वीडियो को कंप्लीट देखना। साथ ही चैनल पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट, बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें इसके कोर्स के मटेरियल के बारे में, तो ये सभी मटेरियल आपको बता दें कि ignou की मेन वेबसाइट पर तीनों ही ब्लॉक अवेलेबल हैं, हिंदी और इंग्लिश में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग अगर आपको बुक नहीं मिली है तो यहाँ से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसके बाद में आगे बात की जाए कि ओवरऑल कोर्स आपका कैसा रहने वाला है इस पूरे BANS184 के कोर्स में, तो ये पूरा जो कोर्स है उसका जो कंटेंट है वो 3 ब्लॉक्स में डिवाइडेड है और टोटल आपके पास में जो यूनिट्स हैं यानी चैप्टर्स आपको जो पढ़ने हैं वो 10 हैं। फर्स्ट ब्लॉक के अंदर 4 चैप्टर हैं। चैप्टर 1 है यानी कि यूनिट 1 EPIDEMIOLOGY है, उसके बाद में यूनिट 2 है पब्लिक हेल्थ, यूनिट 3 है एनवायरमेंटल हेल्थ एंड यूनिट 4 है EPIDEMIOLOGY ऑफ डिजीज़। इसके बाद में सेकंड ब्लॉक है psychological behaviour and social issue in public health and management. इसमें यूनिट 5 आपको देखने को मिलती है जो इसकी पहली यूनिट है, influence of social factors on health and illness. Unit 6 theory and method of public health. Unit 7 management of health care programme by Indian government and NGOs. Unit 8 है research method and statistics tool. Unit 9 है डेटा एनालिसिस एंड यूनिट 10 जो लास्ट यूनिट है एडवांस स्टेट्स, ये आपको देखने को मिलती है। अब किस किस ने ये यूनिट्स लिखी हैं उनकी जानकारी यहाँ पे गिवन है। ओके, ऑल राइट, अब मेन बात आती है कि इस कोर्स को कैसे तैयार करें, पेपर कैसा आएगा और पढ़ना क्या है, इंपॉर्टेंट क्या रहने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल पेपर की ही बात कर लेते हैं कि पेपर आपका ओवरऑल कैसा आता है इस कोर्स का। तो BANS184 का लेटेस्ट वाला पेपर है, ये जून 2023 के जो टर्म एग्जाम हुए उसका क्वेश्चन पेपर आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन पेपर की बात करें तो ये कोर्स आपका 4 क्रेडिट का है, 2 आवर्स ड्यूरेशन एंड 50 मार्क्स का पेपर आपका आने वाला है। 50 नंबर का पेपर है तो पासिंग मार्क्स की बात कर लेते हैं। यहीं पर मिनिमम आपको 18 नंबर यानी 18 मार्क्स स्कोर करने हैं इस कोर्स के अंदर पास होने के लिए। Paper Pattern की बात करते हैं, इंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। अटेम्प्ट 5 क्वेश्चन इन ऑल, आपको कम से कम 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। Attempt at least 2 question from each section, 2 section है उसमें से हर एक सेक्शन में से कम से कम 2 क्वेश्चन आपको करने हैं और टोटल क्वेश्चन आपको पाँच अटेम्प्ट करने होंगे। इसके बाद में जो हर एक क्वेश्चन है उसकी इक्वल वेटेज है, यानी कि हर एक क्वेश्चन आपका टेन मार्क्स का रहने वाले है। और वर्ड लिमिट की बात करते हैं, because इसको लेकर आपके सबसे ज़्यादा सवाल होते हैं कि सर दस नंबर के लिए कितना लिखें, पाँच मार्क्स के लिए कितना लिखें। देखो इस कोर्स की स्पेसिफिकली यहाँ पे डिटेल है, दस नंबर का क्वेश्चन है तो उसके लिए आपको तीन सौ वर्ड में आंसर लिखना है। तीन सौ वर्ड लगभग आपके तीन पेजेस के अराउंड जाएगा और ज़्यादा भी हो सकता है, आप ज़्यादा लिखेंगे तो बेस्ट रहेगा, चार पेजेस भर दो बेस्ट है, और पॉइंट में लिखना और अच्छा रहेगा। इसके बाद में अगर आपका जो क्वेश्चन फाइव मार्क्स का है तो वन फिफ्टी वर्ड्स यानी कि लगभग दो पेजेस या डेढ़ पेजेस में आपका आंसर होना चाहिए। एक पेज में लिखोगे तो कई बार उतने नंबर नहीं मिलते, ज़्यादा लिखोगे तो कंटेंट के बेसिस पे आपको नंबर मिल जाएंगे। ऑल राइट, क्वेश्चन कैसे आते हैं उस पर भी हम नज़र डाल लेते हैं, कैसा ओवरऑल रहता है। सेक्शन ए आपको देखने को मिलता है जिसमें आपके पास में चार क्वेश्चन हैं। सेक्शन बी है जिसमें आपके पास चार क्वेश्चन हैं। और इस पेपर की खासियत पता है क्या है, इस पेपर को अगर आपको लगता है कि यार इंग्लिश मीडियम में कंफर्टेबल नहीं है तो हिंदी मीडियम में भी दे सकते हो, इन रिस्पेक्टिव कि आपका मीडियम क्या था। ठीक है, आपने इंग्लिश मीडियम सेलेक्ट किया बट आपने हिंदी में भी इस पेपर को दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बट मेन चीज़ पता है क्या है, जब आप आंसर शीट पे लिखोगे ना कि किस में मीडियम में देना है तो आप वहाँ पे क्लियरली मेंशन करना कि हिंदी में देना है या इंग्लिश में, तभी आप दे पाएंगे। और एक और बात इसमें याद रखना, अगर आप, अ, मीडियम चेंज कर रहे हो तो कि भाई मिक्सअप मत करना कि आधा क्वेश्चन हिंदी आधा इंग्लिश या एक क्वेश्चन हिंदी दूसरा इंग्लिश में, ऐसा नहीं। पूरा पेपर या तो हिंदी में अटेम्प्ट करो या इंग्लिश में, तभी आपका वैलिड माना जाएगा। अगर मिक्स किया पेपर कैंसिल। ओके, होप कि आप समझ पा रहे होंगे। अब यार, अ, मेन टॉपिक्स और क्वेश्चंस की बात हो जाए, देखो इस पेपर के लिए ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, बहुत सिंपल बातें बता रहा हूँ जो आपके इस पेपर को ईजिली पास कराने में हेल्प करेगा। देखो सिंपल बात यह है कि ignou का जो असाइनमेंट है वो आप अच्छे से प्रिपेयर कर लो। असाइनमेंट अब कितने करने हैं, पहले तो असाइनमेंट से क्वेश्चन आते हैं या नहीं उस पर हम नज़र डाल लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what is epidemiology, briefly examine various category of observation of studies. अब क्वेश्चन में देखते हैं जो हमारे पास क्वेश्चन पेपर है उसमें है भी या नहीं। तो पहले ही क्वेश्चन देख लो, what is epidemiology, briefly discuss various category of observation of studies. दस नंबर का क्वेश्चन है भाई, ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें और कुछ बताने वाली बात है। दस नंबर का क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से आया हुआ है। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है briefly discuss the core discipline of public health. Public health की एक और डिसिप्लिन आपको डिस्कस करनी है। क्वेश्चंस में बात करते हैं कि इसमें दे भी रखा है या फिर नहीं। ओके, यहाँ पे what is public health, briefly discuss its importance in the management of COVID nineteen. तो पब्लिक हेल्थ से यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है बट थोड़ा अलग तरह से दिया गया है, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे इन्वॉल्व किया गया है। तो ये क्वेश्चन भी आप एक प्रकार से यहाँ से, अ, ले सकते हैं कि यार पूछा गया है पब्लिक हेल्थ से ही, ठीक है, टॉपिक आपका सिमिलर है। उसके बाद में नेशनल हेल्थ प्रोग्राम से भी क्वेश्चन दिए गए हैं और इसके अलावा ये क्वेश्चन आपका सिमिलर इसी में रिलेट कर रहा है जो एग्जाम में दिया था।
अब हम बात करते हैं एनएचपी से, एनएचपीआई जो कि national health programme of India से बात कर लेते हैं कि इनसे क्वेश्चन आया है या फिर नहीं। तो इंडिया के हेल्थ प्रोग्राम से भी क्वेश्चन आते हैं और इसमें भी आप देख रहे हैं कि ये क्वेश्चन दिया गया है। ओके, इसके अलावा अनदर क्वेश्चंस की हम बात करते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, discuss the impact of globalisation on human health. ये क्वेश्चन भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, give an account of globalisation and its impact on health. Same question है और 10 नंबर का ये क्वेश्चन है। अभी तक 30 नंबर का पेपर आपका एसेटेड आया है, बाकी थोड़े घुमा के देते वो मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। एक ये क्वेश्चन है एपिडेमिक एंड पेंडेमिक, ये भी आपसे पूछा गया और एग्जाम में भी आपसे दिया गया है भाई, ठीक है। इसके अलावा इन्फेक्शन डिजीज़ अगेन आप देख लो दी गई हैं, ऐसा नहीं है कि आ, मैं कुछ और बोल रहा हूँ और कुछ और दिए जा रहे हैं, सेम चीज़ें आपके सामने हैं, आप खुद ही चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से भी देखो टी टेस्ट से क्वेश्चन है और टी टेस्ट यहाँ पे स्क्वायर टेस्ट है, ठीक है। तो कुछ कुछ अलग हैं और बहुत सारे सिमिलर आ रहे हैं। जैसे रैंडम सैम्पलिंग से क्वेश्चन है, असाइनमेंट में भी आपको रैंडम सैम्पलिंग से क्वेश्चन मिल जाता है। ओके, तो आप देखो यार कि यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन आपके इसी से आए हुए हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत अलग पेपर दे दिया हो, बहुत सारे क्वेश्चन आपके असाइनमेंट से ही दिए गए हैं। In fact most of the question आपके असाइनमेंट से ही आ रहे हैं। अब देखो सिंपल बात कि इस पेपर के लिए प्रो टिप्स आपके लिए क्या रहना चाहती है। आप अगर एक अच्छे स्कोर फोड़ना चाहते हो कम समय में तो सुन लो, और अगर आपको पास होना है कम समय में, मतलब रातों रात पढ़ के ही पास होना है तो भी हो सकता है, उसके लिए बस इन चीज़ों को फॉलो कर लो। देखो असाइनमेंट को करना कोई बड़ी बात नहीं है, अगर आप 2 से 3 घंटे भी दे सकते हो तो आपका असाइनमेंट हो जाएगा, बिकॉज सॉल्यूशन हर एक के अवेलेबल होते हैं, आपको इजीली वेबसाइट्स पर मिल जाएंगे और हमने भी शेयर किए हैं। और इसके अलावा साथ ही साथ आप बाय भी कर सकते हैं। एक मैं जेन्युइन प्रोवाइड कर डिटेल आपके साथ में शेयर कर दूंगा, जहां से आप क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन, असाइनमेंट के सॉल्यूशन ईजिली बाय कर सकते हो, और वो भी जेन्युइन क्वालिटी के साथ में, ताकि जिसमें एरर ना हो। बिकॉज, अ, पता है क्या होता है कि आपने तैयारी करके बहुत अच्छे गए और आप कहते हो कि यार हम, हम तो पूरा लिख के आए हैं, लेकिन वो आंसर ही रॉन्ग हो तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, करेक्ट असाइनमेंट के आंसर, करेक्ट पेपर के आंसर भी होना ज़रूरी है, बिकॉज कई जगहों पे आपको फ्री में मिल जाएंगे बट वो सॉल्यूशन करेक्ट नहीं होते हैं। खैर, अ, ये चीज़ें आप देख लेना। एक सॉल्यूशन पेपर मैं आपके साथ में शेयर कर दूं जो कि आपकी स्क्रीन पर है, what is epidemiology briefly discuss, कैसे लिखना है वो आप देख लीजिए। पहले आपको, अ, एक्सप्लेन करना है कि एक्चुअल में क्या होता है, उसके बाद में ऑब्जर्वेशंस जो पूछी गई हैं वो आपको पॉइंट्स में लिखनी है, तभी आपको नंबर मिलेंगे इस तरह से। ओके, एंड सेकंड क्वेश्चन देखो, व्हाट इज हेल्थ केयर, तो डिफाइन हेल्थ केयर आपको करना है। उसके बाद में briefly comment on various health care service in India, वो आपको पॉइंट टू पॉइंट बतानी है कौन कौन सी हेल्थ केयर सर्विस इंडिया में अवेलेबल है। उसके बाद में व्हाट इज पब्लिक हेल्थ, ये आपको एक्सप्लेन करना है पब्लिक हेल्थ क्या होती है। उसके बाद आपको ये मेंशन करना है briefly discuss its important in the management of COVID nineteen.
इस प्रकार से पॉइंट में मेंशन करेंगे। इसी तरह से बाकी क्वेश्चन भी आपके रहने वाले हैं। First of all define and then points में डिस्कस करना है सभी चीज़ों को। तो देखो मेरी ओर से प्रो टिप्स ये है कि अगर आप इस कोर्स में पास होना चाहते हैं तो सिंपल है कि भाई असाइनमेंट करो, कम से कम दो असाइनमेंट करके जाओ और प्रीवियस ईयर कम से कम तीन पेपर कर लो, आपका पूरा जो एग्ज़ाम है वो बहुत अच्छे नंबर से क्लियर आप करने वाले हो। चालीस प्लस ईजिली फोड़ सकते हो, बिकॉज मैं फिफ्टी नहीं कहूँगा क्योंकि ignou की चेकिंग भी यार उस लेवल की होती है कि कई बार पूरा लिखने पर भी नंबर उतने अच्छे नहीं मिलते और कई बार मिल भी जाते हैं। तो मैं चालीस नंबर की आपकी गारंटी दे सकता हूँ, अगर आप ये चीज़ें करके जाते हो तो एक अच्छे इसको डेफिनेटली फोड़ के आने वाले हो। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। जो भी चीज़ें मैंने शेयर की हैं, आपको बताई हैं, वो सभी आपको Telegram और वेबसाइट पर मिल जाएंगी, चेकआउट कर लें। और जो असाइनमेंट और प्रोवाइड के डिटेल्स हैं वो भी आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे, सो मेक श्योर आप वो भी चेकआउट कर लें। आज की इस वीडियो में इतना ही। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना सभी स्टूडेंट के साथ में, ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर ही कमेंट करके जरूर बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और अपडेट एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।